Hello everyone, welcome back and आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं elasticity को तो बच्चों, elasticity का यह जो topic है, यह काफी important है इसमें हम देखने वाले है, what is the relation between bulk modulus, young's modulus and poisons ratio तो सबसे पहले मैं यहाँ पर notation लिख दिया है कि किस तरह से हम indicate करने वाले हैं different parameters को तो सबसे पहले दिखना एक stylish सा E and that is strain यह capital E that is young's modulus, यहाँ पर जो eta लिखा है वो होगा poisons ratio and sigma दिखाने वाला है stress को अब क्या कर लिया, हमने एक 3D object लिया है जिसके cuboidal देख सकते हैं, इसके sides हैं A, B and C and इन sides के along बने axis ले रखिये हैं X, Y and Z यानि कि A के along है X, B के along है Y and C side के along है Z अब क्या किया गया, इसके साथ किया थोड़ा सा खिलवाड यानि कि हमने कर दिया इस पर pressure generate तो सभी direction से हमने pressure इस पर लगाया और कितना लगाया, let us say delta P अब देखो pressure इस तरह से compressive pressure लगाया तो इसका मतलब इसका volume कम होगा या बड़ेगा बिल्कुल सही, कम होने वाला है तो volume यहाँ पर कम होगा तो अभी देखो, यहाँ पर हर direction से pressure लगा हुआ है और हमने एक चीज़ देखी है, सिक ETA और ETA क्या indicate करता है This is lateral strain upon longitudinal strain और वो भी minus के साथ में तो सबसे पहले, मैं अगर Y के along देखना चाहता हूँ तो Y के along जो strain generate हुआ, वो कौन सा हुआ? वो हुआ longitudinal जिसके across force लगा है और इसके perpendicular में जो आपकी direction बनी यानि की X and Y, वो कौन सा हो जाएगा? लेटरल तो guys, मैं अगर यहाँ पर poisons ratio लिखना चाहता हूँ यह समझ में आया, इसका मतलब लिखाया सकता है कि strain in X is equals to eta times strain in Y ओकी? और minus के साथ में इसी तरह से मैं अगर Z axis के लिए भी लेता हूँ तो Z के along भी आपके पास stress generate हुआ, strain generate हुआ तो eta is equals to Z के along जो लिखा जाएगा वो होगा नीचे यानि की E Z नीचे होगा इसके perpendicular दो axis available है, मेरे पास accent Y और मुझे काम है X से इसलिए मैं लिख रहा हूँ, X minus के साथ में तो it means यहां से E X के value जो बनी है E X, strain along X, कितना बना? minus eta times E Z ठीके? तो finally मैं E X के value लिखना चाता हूँ, तो बच्चों क्या लिखा जाएगा? तो देखो, अगर कोई हमारे पास poisons ratio वगरा कुछ नहीं दिया हुआ होता तो क्या लिखते हैं? हम simply लिखते हैं sigma along X divided by Young's modulus लेकिन हमारे बदनसिबी है कि यहां पर poisons ratio दे दिया है या फिर हम इतने detail में पढ़ रहे हैं कि यहां पर poisons ratio भी involved कर रहे हैं यहां पर देख रहे हैं कि EX जो कि यहां पर depend कर रहा है EY पर similarly EZ पर भी तो यहां पर अगर मैं लिखना चाहता हूँ तो कैसे लिखा जाए इन दोनों का relation तो इससे पहले एक बार सोचते हैं कि अगर हमने compressive stress generate किया है तो इसका मतलब side A कम होने वाला है यानि कि इसका मतलब X के along जो strain generate हुआ वो negative होना चाहिए और इसके according अगर देखें तो क्या आ रहा है positive बन रहा है तो इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा यहां पर minus से multiply करना पड़ेगा अब मैं बात करता हूँ कि poisons ratio की वजह से Y के along जो changes है वो X के along कैसे affect कर रहे है तो एक बार और सोचते हैं कि जो EY होगा वो क्या होगा positive या negative that will be negative as well तो इसका मतलब क्यों क्योंकि compressive stress है तो सभी sides होनी है कम तो सभी के जो along strain आने वाले हैं यानि कि X के along strain Y के along strain and Z के along strain सभी होंगे negative और यह अगर negative हुआ तो यहाँ पर यह कितना हो जाएगा EX के value positive बढ़ने वाली है तो एक बार सोचते हैं यह हो क्या रहा है तो बच्चों देखो अगर मैंने Y के along कमप्रेस किया तो body का volume तो constant रहना चाहिए था इस तरह से कुछ यह feel करेंगे तो अगर इसे कमप्रेस किया Y के along तो body क्या चाहेगी यह X के along बढ़ना चाहेगी Z के along बढ़ना चाहेगी इसका मतलब यह अगर negative हुआ minus sign अल्रड़ी यहाँ पर है तो EX जो है इसके वे से positive बढ़ना चाहिए तो बिल्कुल यही काम हम करेंगे EX is equals to eta times EY plus eta times EZ यह क्यों लिखा यह लिखा है Z के along जो कमप्रेशन हुआ उसका X के along effect क्या आया बिल्कुल उसी तरह से Y के along जो कमप्रेशन हुआ उसका X पर effect क्या आया है यहाँ पर हम देख सकते हैं हमें लिखना है यह throughout जो value बननी चाहेगी और यह भी positive बनना चाहिए तो finally थोड़ा सा अगर हम आके बढ़ें तो EX लिखा जा सकता है minus sigma X by E plus eta sigma Y by E plus eta sigma Z by E ठीक है तो यहाँ से मेरे पास finally बन चुका है minus sigma X by E plus eta upon E sigma Y plus sigma Z that is EX अब मैं बात करता हूँ E Y की तो बिल्कुल similarly यहाँ पर लिखाया सकता है जल्दी बोलो यहाँ क्या लिखेंगे minus of sigma Y upon E बिल्कुल सही and this one यह हो जाएगा eta upon E sigma अब यहाँ पर Y था यहाँ पर X था तो यहाँ पर Y और Z हो गए तो यहाँ पर Y है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा X plus Z इसी तरह से E Z अगर लिखा जाए तो minus of sigma Z upon E plus eta upon E अब यहाँ Z involve हो चुका है इसका मतलब यहाँ मुझे X and Y लिखना पड़ेगा तो sigma X plus sigma Y तो देखो let us say this is equation 1 this is equation 2 and this is equation 3 तो इन तिनों को अगर add किया जाए तो क्या बन जाएगा इस तरह बनेगा E X E Y E Z is equals to minus of sigma X plus sigma Y plus sigma Z upon E plus eta by E 2 sigma X 2 sigma Y and 2 sigma Z okay now E X plus E Y plus E Z यहाँ पर हम बन चुके हैं इस equation को अभी यहीं hold पर रखते हैं अब बात करते हैं body के लिए तो volume अगर body का लिखा जाएगा तो that is E into B into C दो अधर हम लेते हैं LN LN of V is equals to LN of A into B into C and इसे simplify के आए सकता है LN of V is equals to LN of A plus LN of B plus LN of C Now इसे differentiate करते हैं तो क्या बनेगा DV upon V is equals to D A upon A plus D of B upon B plus D of C upon C Now अगर यह दिखान से देखें तो यह क्या लिखा है Change in A divided by A Change in B upon B Change in C upon C तो this can be written as यह है आपके पास E X यह E Y यह E Z यह देखो क्या है यह है A side A किसके along थी? X के along इसका मतलब यह लिखा हुआ है Change in Length along X divided by Initial Length along X यह लिखा है Change in Length along Y upon Initial Length in Y Change in Length along Z divided by Initial Length in Z That's why हम लिख सकते हैं इसको Strain in X plus Strain in Y plus Strain in Z That is why this is DV by V तो further इस equation के पास आते हैं तो देखा है सकता है E X plus E Y plus E Z that is DV upon V is equals to minus of Sigma X plus Sigma Y plus Sigma Z तो Sigma X plus Sigma Y plus Sigma Z minus 1 plus 2 Eta upon E इनको क्या कर लिए common ले लिए तो minus 1 plus 2 Eta नाव एक चीज हम देख सकते हैं कि सभी direction में हमने compression same लिया था इसका मतलब Sigma X is equals to Sigma Y is equals to Sigma Z और हमने क्या क्या था compression pressure generate किया तो let us say उसे मैंने कर दिया Delta P के बराबर let us say मैं उसे बोलता हूँ Delta P तो यहाँ पर बड़ी सिंपली हम लिख सकते हैं DV by V is equals to minus of यह हो जाएगा Delta P this is Delta P and Delta P यानि कि 3 Delta P 2 Eta minus 1 upon Young's modulus देखो बच्चों हमने थोड़ी सी mistake कर लिए एक बार वापोस चलते हैं यह देखो कि यहाँ से अगर हमने Sigma X plus Sigma Y plus Sigma Z common लिया तो यहाँ बनेगा minus 1 और यहाँ बनेगा plus 2 Eta ठीके तो यह minus बाहर नहीं आएगा यह यहाँ पर कुछ नहीं होगा this is common लिया है Sigma X plus Sigma Y plus Sigma Z minus 1 plus 2 Eta and similarly यहाँ पर भी minus नहीं दिखने वाला है ठीके यह आपके पास finally बन चुका है अब देख सकते हैं Delta P is equals to E upon 3 times 2 times Eta minus 1 into dV by V और इससे बन चुका है Delta P upon dV by V is equals to E upon 3 times 2 Eta minus 1 and यहाँ से आप देख सकते हैं यह किसके बराबर दिख रहा है bulk modulus and bulk modulus लिखा जाता है minus of Delta P upon dV by V इसका मतलब यह बन जाएगा E minus के साथ में 3 times 2 Eta minus 1 तो finally यह बना है E by 3 1 minus 2 Eta and this is the relationship between bulk modulus, young's modulus and poisons ratio अब एक बात मुझे पता है bulk modulus positive होता है young's modulus भी positive होता है इसका मतलब यह जो denominator में value है हमेशा positive रहेगी तो 1 minus 2 Eta always remains positive इसका मतलब इसका अगर इदर ले जाएगे तो 1 is greater than 2 Eta इसका मतलब 1 by 2 बड़ा होने वाला है Eta से तो हर object के लिए हर body के लिए Eta की value हमेशा 1 by 2 से छोटी रहेगी 0.5 से छोटी रहने वाली है and this is the final relationship जो के हमें याद रखना है इसके value हमें याद होने चाहिए तो एक बार जल्दी से revise कर लेते हैं बच्चों हमने इसमें किया क्या है तो सबसे पहले हमने एक 3D object लिया था जिसके sides है A, B and C side A is along x-axis this is along y-axis and this is along z-axis हमने जो notation यूज किये हैं stylish वाला E that is strain यहाँ पर capital E that is young's modulus eta is poisons ratio and sigma is stress ठीक है and x, y, z इस तरह से define किये है तो poisons ratio अगर हमारे पास पता है तो poisons ratio लिखा रहता है eta is equals to minus of lateral strain upon longitudinal strain इसका मतला अगर मैं y के along compression देख रहा हूँ तो lateral वाला कौन सा हो जाएगा x and z तो मैं पहले x के बारे में देखना चाहता हूँ तो क्या लिखा जाएगा eta is equals to minus ex यानि कि strain along x upon strain along y इसी तरह से z के along longitudinal compress देखते हैं तो z के along ऐसे अंदर तरफ दब रहा है तो क्या वजाएगा eta equal to minus ex upon ez ठीके अब finally in relationship की मदद से मैं लिखना चाहता हूँ what is the net strain developed along x तो देखा है सकता है कि sigma x यानि कि x के along जो compressive stress है ये इसे compress करेगा volume कम करने वाला है इसकी length कम होने वाली है इसका मतलब strain negative generate करेगा तो देखो ex के value यहाँ पर ये minus लिखा है अब देखो y के along मैंने अगर compress किया तो इसका मतलब वो x के along इसके length को बढ़ाना चाहेगा तो इसका मतलब यहाँ पर मुझे इसे plus के साथ में लिखना पड़ेगा तो देखो आपके पास finally बना है eta times sigma y by e eta times sigma z by e finally थोड़ी सी calculation यहाँ पर जैसे मैंने ex लिखा बिल्कुल उसी तरह से ey लिखा बिल्कुल उसी तरह से ez लिखा और इन तीनों equations को add कर दिया तो देखो ex plus ey plus ez is equals to minus sigma x plus sigma y plus sigma z by e plus eta by e two times अब यहाँ से इन तीनों को जोड़ दिया तो देखो x और x यहाँ कि दो बार दिख रहा है x इस तरह से दो बार दिख रहा है y इस तरह से दो बार दिख रहा है z तो 2 times sigma x plus 2 times sigma y plus 2 times sigma z अब इस equation को थोड़ी दिर के लिए hold पर रखते हैं प्रसीड करते हैं volume की तरफ तो volume is equals to a into b into c तीनों sides का multiplication तो दोन तरफ अगर ln लिया तो ln v is equals to ln a b c तो यहाँ पर आपके पास तोड़ा simplify किया ln v is equals to ln a plus ln b plus ln c तो देख सकते हैं इसको differentiate करने के बाद में dv by v is equals to da by a dv by b dc by c and देखा जा सकता है dv by v is the volume strain d a by a यह है x के along strain यह है y के along strain यह है z के along strain that's why ex plus ey plus ez अब देखा जा सकता है वापस अगर equation पर आएं तो ex plus ey plus ez that is dv by v and common लेते हैं हम sigma x plus sigma y plus sigma z को तो यहाँ बन जाएगा minus का 1 और यहाँ बन जाएगा plus 2 eta और divided by e तो अब देखा जा सकता है कि सभी तरफ हमने किया लिया था initially सभी तरफ compression same रखा था compressive stress same रखा था इसका मतलब sigma x equal to sigma y equal to sigma z and that should be equal to delta p let us say मैंने से बोल दिया delta p की इतना compressive pressure हमने generate किया हुआ था अब आगे बढ़ते हैं तो देखा जाए sigma x is delta p this is delta p and this is delta p याने कि 3 times delta p तो dv by v is equal to 3 times delta p 2 eta minus 1 तो बस आप तोड़ा सा देखा delta p is equal to e by 3 2 eta minus 1 into dv by v and delta p upon dv by e is equal to e by 3 2 eta minus 1 and finally बना है bulk model जो लिखा जाता है that is minus delta p upon dv by v and finally ये बना e upon 3 1 minus 2 eta we know that कि इसके value positive होती है ये भी positive होता है इसका मतलब इसे भी positive होना पड़ेगा इसका मतलब 1 minus 2 eta is greater than 0 इसका मतलब 1 is greater than 2 eta इसका मतलब eta is less than 1 by 2 तो किसी body के लिए eta के value 0.5 से exceed नहीं कर सकती है and this is the final result of this video ये हमें याद होना चाहिए तो अच्छा तो बच्चों I hope आपको ये अच्छे समझ में आया होगा कैसे हमने इसे derive किया है कैसे हम इसे use करने वाले है So that's it for this video Bye-bye and take care I hope आपको अपको अच्छा बच्चे समझ आपको बच्छाब I